Hello traders and welcome to the studio members. JK cement को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। एंट्री तो हमने लगाई थी फोर जीरो सेवेंटी फाइव पर, जो हमारी दस बजे की कैंडल इसके जस्ट हाई के ऊपर, बट बीस पैसे थोड़ा सा बफर दे करके चार four zero seventy five point two zero पर अपनी पूरी एंट्री जो क्वान्टिटीज़ थी वहीं पर एग्जीक्यूट हुई थी। स्टॉप लॉस हमने जस्ट अपना स्विंग के नीचे लगाया है। डेली टाइम फ्रेम पर कुछ एनालिसिस है, लाइक इस तरह के एनालिसिस हम पहले भी आपके सामने कर चुके हैं एंड काफ़ी सारे ट्रेड्स भी एग्जीक्यूट करके दिखाया कि एक हमारी मास्टर कैंडल होती है, मदर कैंडल, इसके बाद में बनती है एक बेबी कैंडल। वॉल्यूम्स के एक्सपेक्टेशंस यहाँ पर कुछ इस तरह के होते हैं कि जो फर्स्ट वाली बड़ी वाली कैंडल है ये छोटी वॉल्यूम जनरेट करती है एंड जो छोटी वाली वो कैंडल्स होती है ये बड़ी वॉल्यूम। एक तरह से ये स्ट्रक्चर हमें ये दिखाता है कि पर्टिकुलर एक मदर कैंडल के अंदर बहुत सारा प्रेशर क्रिएट है। अब कई बार होता है कि प्राइस सिर्फ एक दिन स्टॉपेज लेता है और ब्रेकआउट दिखा देता है, क्योंकि जो हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं तो फिर या तो ब्रेकआउट नहीं तो फिर ब्रेकडाउन के ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। हम लोग कभी ब्रेक इन साइड ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करते इस स्ट्रक्चर के अंदर। तो जब फर्स्ट वाली कैंडल बड़ी, सेकंड वाली कैंडल छोटी एंड वॉल्यूम्स के ये वाले स्ट्रक्चर होते हैं तो हमेशा हम लोग ब्रेक आउटसाइड ट्रेड करते हैं। अभी हमने जैसा बताया कि ज़रूरी नहीं है कि प्राइस सिर्फ एक ही दिन यहाँ पर हर्डल ले, दूसरे दिन भी रुक सकता है इस तरह से करते हुए, इसके बाद में भी प्राइस यहाँ पर रुक सकता है और जब भी ब्रेकआउट देगा हम तब ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। तो ये अपना मेन स्ट्रक्चर होता है और ये बहुत अच्छी तरह से काम करता है। कल हमने एक शॉर्ट वीडियो अपलोड किया था जिसमें हमने कुछ पांच टेक्निक्स आपको बताई थी। टेक्निक्स लाइक वो एक तरह का एक तरह का वो चैलेंज था कि हम लोग एक महीने तक सिर्फ एक ही सिस्टम पर काम करेंगे, एक रिस्क और एक मनी मैनेजमेंट को अप्लाई करेंगे, फॉलो करेंगे, ऑप्शंस ट्रेडिंग से हमेशा दूर रहेंगे। कल का शॉर्ट वीडियो आप देख लीजिएगा, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। सो, अभी इस पूरे सेटअप को lower and higher time frame पर हम बहुत अच्छी तरह से क्लियर करने की कोशिश करेंगे। Weekly, daily, hourly and five minute time frame, इन चारों टाइम फ्रेम्स को कैसे मर्ज करके एक अच्छा ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं, इसके ऊपर एक डीप डिस्कशन हम लोग करेंगे। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड अगर शुरुआती स्टेज में आप हो तो इस सिस्टम और इस स्ट्रेटजी का जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करो, प्राइस एक्शन को समझने में बहुत अच्छी तरह से हेल्प करेगा ये। तो विथ वॉल्यूम हम लोग अभी प्राइस एक्शन के इस पूरे स्ट्रक्चर को समझेंगे। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अपसाइड का जो लेवल आप देख रहे हो four one seventy eight point five zero अपना मेन टारगेट है और यहाँ तक प्राइस को जाना ही है। एंट्रीज एंड टारगेट्स के ऊपर डिस्कशन भी करते हैं। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है एक बार ट्रेड बुक में देख लेते हैं। सो वन फोर्टी टू क्वान्टिटी के साथ में ट्रेड अपना चल रहा है, eleven thousand eight hundred fifty seven के आसपास का अपना प्रॉफिट इस वक्त का चल रहा है। वेट करेंगे, देखिए ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा प्रॉफिट हो रहा है या टारगेट तक पहुंच रहा है, पहुंचने से पहले डर लगता है ना कि जाएगा या नहीं जाएगा तो उससे पहले निकल जाते नहीं, कुछ भी नहीं करना है, या तो टारगेट या stop loss. And I am damn sure कि अपना जो टारगेट है वो मिलेगा ही मिलेगा, और नहीं मिलेगा तो फिर जो उस वक्त का करंट प्राइस होगा हम लेकर के निकल जाएंगे। लेकिन किसी बात की जल्दबाजी नहीं होगी कि जो मिल रहा है उसको ही लेकर के निकल जाते हैं। ऑर्डर बुक में चलेंगे, स्टॉप लॉस अपना लगा हुआ है four zero fifty three point nine zero का स्टॉप लॉस है। अब अगर ये स्टॉप लॉस हम कैंसिल भी कर देंगे तो कुछ इसमें वो नहीं है, क्योंकि प्राइस वापस से नीचे तो आना नहीं है। एंड सेल करने का कोई ऑर्डर अभी तक हमने लगाया नहीं। बारह बजकर पाँच मिनट की एक कैंडल जो कि एज अ हर्डल काम कर रही है एंड हो सकता है वो बारह बजकर पाँच मिनट की कैंडल में एक फेक ब्रेकआउट में भी चांस है, क्योंकि उसने हर्डल लिया तो स्टॉप लॉस लेने के लिए एक बार वो फेक ब्रेकआउट दिखा, इसके बाद में टारगेट दे।
सो, एक एक चीज़ देखिए डिपेंड करती है कि जिस वक्त हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं उस वक्त उसकी करेंट टाइम की वैल्यूज़ क्या रही हैं या फिर ओवरऑल मार्केट का सेंटीमेंट वगैरह क्या है। फ़िलहाल जब ट्रेड एग्जीक्यूट कर देने के बाद हम एनालिसिस करने बैठते हैं ना, तो फिर ये ओवर एनालिसिस होती है। ट्रेड एग्जीक्यूशन के बाद में कुछ नहीं करना है। अब आज के ट्रेड को एक्सप्लेन करने के लिए या फिर ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए भी हमने जिस टॉप डाउन एनालिसिस एंड चार तरह के टाइम फ्रेम, फोर टाइम फ्रेम्स का यूज़ किया है, एक एक करके उन चार के चारों टाइम फ्रेम्स का हम यूज़ करेंगे। इस सिस्टम में हम लोग टोटल चार टाइम फ्रेम का यूज़ करते हैं। इसे टेक्निकल लैंग्वेज में टॉप डाउन एनालिसिस कहा जाता है और हम लोग इसका मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करेंगे। इस एनालिसिस में हम लोग चार तरह के टाइम फ्रेम्स का यूज़ करते हैं, weekly, daily, hourly and five minute time frame. तो सबसे मेजर एनालिसिस जो होता है अपना, वो हम लोग वीकली और डेली टाइम फ्रेम पर करते हैं। एक सिस्टम हमने आप लोगों को पढ़ाया था काफ़ी दिन पहले, ब्रेकआउट होने से पहले के सिम्टम्स। कोई भी ट्रेड अगर हम लोग एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं तो देखो दो ही तरह से एग्जीक्यूशन होगा उसका, या तो हम लोग ब्रेकआउट होने से पहले उसका ट्रेड एग्जीक्यूट कर दें या तो फिर ब्रेकआउट हो जाने के बाद। ब्रेकआउट हो जाने से पहले अगर कोई ट्रेड एग्जीक्यूट हो रहा है तो क्या कंडीशंस उसकी निकल के आती हैं कि या तो फिर प्राइस हमारा ब्रेकआउट होने से पहले अगर हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो मे बी चांस है कि प्राइस हमारा हमारे लेवल तक या जो मेरा एरिया है जिस ब्रेकआउट का हम वेट करें यहाँ तक जाए और यहाँ से फिर ये नीचे आ जाए, फिर मेरा स्टॉप लॉस। क्योंकि ये ट्रेड हम लोग ब्रेकआउट होने से पहले का करते हैं इसलिए थोड़े से रिस्की होते हैं। अगर ये ट्रेड्स रिस्की हैं तो हम लोग इसका रिस्क किस तरह से कम कर सकते हैं अपनी एनालिसिस के थ्रू कि हम लोग रीडिंग्स करके ये कंफर्म कर लें कि क्या प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है या वीक। अगर ये स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट्स हमें लोअर टाइम फ्रेम पर दिखा रहा है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि प्राइस फिर अपने हायर टाइम फ्रेम पर भी ब्रेकआउट कर ही जाएगा। लेकिन अगर लोअर टाइम फ्रेम पर ही ये हमें वीक सिम्टम्स दिखा रहा है, वीक मूव्स दिखा रहा है, वॉल्यूम्स भी नहीं आ रही हैं, तो फिर चांसेस यही रहेंगे कि प्राइस फिर अपने इस रेजिस्टेंस पर जाकर के ये ब्रेक इनसाइड ट्रेड एग्जीक्यूट करना शुरू कर दे। ये तो हो गया कि ब्रेकआउट होने से पहले का ट्रेड। और दूसरा ट्रेड कौन सा होता है कि ब्रेकआउट हो गया और अभी हम लोग वेट कर रहे हैं एक अच्छे मूव का, ब्रेकआउट हो जाने के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। तो दो ही तरह के ट्रेड होते हैं, इसके अलावा और कोई तीसरा ट्रेड होता नहीं है। कई लोग क्या करते हैं ट्रेंड लाइन से ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, कई लोग क्या करते हैं इंडिकेटर्स वगैरह लगा करके यूज़ करते हैं उसका। तो होना यही है कि प्राइस अपने किसी सर्टेन पॉइंट ऑफ एक्शंस को या तो ब्रेकआउट कर देगा या तो फिर करने वाला है। तो चांसेस यही रहेंगे कि या तो आपके ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले वो ऑलरेडी ब्रेकआउट कर चुका है या तो फिर एग्जीक्यूशन के बाद वो ब्रेकआउट करेगा। आप देखो या ना देखो, आपके नहीं देखने से वो लेवल या फिर वो पॉइंट ऑफ एक्शन काम करना बंद नहीं कर देगा, वो अपना काम वैसे ही करता रहेगा। अब हम लोग कैसे इन प्राइस एक्शंस को समझ सकते हैं? सबसे पहला वीकली टाइम फ्रेम। सबसे पहला वीकली टाइम फ्रेम देखें तो वीकली टाइम फ्रेम पर प्राइस हमारा किसी एक जोन में रुका हुआ है और ये ब्रेकआउट नहीं कर पा रहा है। हमें चाहिए कि प्राइस अगर हमारा इस रेंज से बाहर निकला तो मूव्स हमें मिलेंगे और अच्छे मूव मिल सकते हैं। अच्छा, दूसरा क्या होता है कि प्राइस वीकली टाइम फ्रेम पर तो हमने देख लिया है कि हाँ ये अप ट्रेंड हमें कहीं ना कहीं शो कर रहा है। ये चीज़ें हम चेक कर लेते हैं डेली टाइम फ्रेम पर। अच्छा, डेली टाइम फ्रेम पर क्या है, अभी इससे पहले एक प्राइस एक्शन हमने आपको बताया था कि एक इस तरह का मूव हुआ है जिसमें कि जो वॉल्यूम्स हैं, इससे पहले भी हमने आपको बताया था कि एक इस तरह का मूव हो चुका है जिसमें कि जो वॉल्यूम्स हैं पहले वाले के कम और दूसरे वाले की ज़्यादा हैं। ठीक है, अब यहाँ से प्राइस जब ब्रेकआउट करेगा तो अच्छे ब्रेकआउट की संभावनाएं होती हैं। और ये वाला जो प्राइस एक्शन हम लोग देख रहे हैं ये डेली टाइम फ्रेम का और ये वीकली टाइम फ्रेम है। तो वीकली टाइम फ्रेम पर पहले मार्किंग कर लेंगे और देखेंगे कि डेली टाइम फ्रेम पर, मतलब वीकली से जो कम टाइम फ्रेम रखता है वो डेली टाइम फ्रेम है। अब डेली टाइम फ्रेम पर हम ये देख रहे हैं कि क्या प्राइस हमारा स्ट्रॉन्ग है या वीक। हमने वहाँ पर अपने इस तरह के प्राइस एक्शंस देख लिए। अब यहाँ पर हमारा ट्रेंड क्लियर रहता है, ट्रेंड आइडेंटिफाई रहता है कि जब इस तरह के पॉइंट ऑफ एक्शंस या फिर प्राइस एक्शंस बनते हैं तो फिर हम लोग बाई करते हैं। अब आ जाते हैं आवरली टाइम फ्रेम पर। आवरली टाइम फ्रेम पर हमें चाहिए प्रॉपर रेजिस्टेंस एरिया। अभी रेजिस्टेंस लेवल्स कैसे निकलेंगे, मान लीजिए एक हमारी एक इमेजिनरी लाइन, आप आंख बंद करके एक ऐसा एरिया इमेजिन करो कि जहाँ पर प्राइस बार बार जा कर के रुक रहा है। जैसे प्राइस का ब्रेकआउट होगा मूव हो सकते हैं। यहाँ पर क्या था, ये सबसे फर्स्ट वीकली टाइम फ्रेम, इसके बाद में फिर हमने डेली टाइम फ्रेम पर देखा कि हाँ यहाँ पर भी ये स्ट्रांगनेस है, यहाँ डेली टाइम फ्रेम पर भी स्ट्रांग है, अगर ये ब्रेकआउट में दिखा देता है। इसके बाद हम देख रहे हैं आवरली टाइम फ्रेम पर। आवरली टाइम फ्रेम पर ये एक रेजिस्टेंस के पास में अगर प्राइस हमारा इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देता है तो क्या चांसेस हैं कि प्राइस अगर एक और दो, इन दो पॉइंट से अगर हमें स्ट्रांग दिख रहा है तो क्या वो वीकली टाइम फ्रेम को भी ब्रेकआउट कर देगा। अप डाउन से अप तक की एनालिसिस को देखिए। आवरली टाइम फ्रेम पर अपने एक रेजिस्टेंस पर है जिसको किसने ब्रेक किया हुआ है ऑलरेडी। डेली टाइम फ्रेम पर भी प्राइस हमारा अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक कर चुका है विथ वॉल्यूम। क्या ये वीकली टाइम फ्रेम को भी ब्रेक कर सकता है? अगर ब्रेक किया तो मूव कितना बड़ा मिलेगा हम लोगों को। और एंट्रीज के कंफर्मेशंस के लिए फिर हम लोग चले जाते हैं सीधे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। देखो छोटी छोटी चीज़ें हैं, हम लोग जब प्रैक्टिस करने बैठते हैं, एक प्रोफेशनल वे में जब प्रैक्टिस करने बैठते हैं तो ये सारी चीज़ें समझ में आती हैं। आज मॉर्निंग में ही मेरे पास एक फ़ोन आया, चार लाख रुपए का उन्होंने नुकसान किया। कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं है, लेकिन जिसके पास पैसा नहीं है, जो लोअर मिडिल क्लास का है, चार लाख रुपए का लॉस मतलब बहुत लॉस होता है, और वो सारा का सारा लॉस उनका ऑप्शंस में है। फ़ोन करके उन्होंने कहा कि एक साल पहले उन्होंने आपसे कांटेक्ट किया था, फीस वगैरह सब जो भी था, सबमिशन का पूरा मन बना लिया था, लेकिन फिर उन्होंने एडमिशन नहीं लिया, क्लासेस वगैरह नहीं लिए। उन्होंने कहा कि जो भी पैसा था हमने सोचा उससे हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे, करने बैठे और एक साल से ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, अभी जाकर के चार लाख रुपए का नुकसान है और अभी वो कहीं पर अपनी जॉब कर रहे हैं।
पंद्रह बीस हज़ार रुपये की सैलरी में वो जॉब कर। ये चीज़ हम आपके साथ इसलिए शेयर कर रहे हैं क्योंकि एक जो भ्रांति रहती है ना कि प्राइस एक्शंस तो हमें बहुत अच्छी तरह से आते हैं, वो तो हम कर ही लेंगे, क्योंकि उनका भी आकाश नाम था। आकाश का भी यही कहना था कि प्राइस एक्शंस तो हमें बहुत अच्छी तरह से आते हैं, हम तो कर ही लेंगे। अब प्राइस एक्शंस आने के बावजूद भी आप रिस्क को मैनेज नहीं करो, आप मनी को मैनेज नहीं करो, आप प्रॉपर सेंटिमेंट्स को मैनेज नहीं करो, जो आपकी साइकोलॉजी उसको मैनेज नहीं करो, तो अच्छे से अच्छे प्राइस एक्शंस भी आपको लॉस ही करवा करके चले जाएंगे। दूसरी बात, ऑप्शन में काम करने के लिए जा रहे हो आप हज़ार पंद्रह सौ रुपये का लॉस लगाओगे, क्योंकि निफ्टी के अंदर एक लॉट के भी साथ अगर काम करोगे और टेक्निकली देखोगे तो पंद्रह सौ रुपये का एक मिनिमम स्टॉप लॉस आएगा, बनेगा आपका। ये बात अलग है कि पंद्रह सौ रुपये का लॉस आप बियर ना करो, पाँच सौ छः सौ रुपये का लॉस जैसे ही देखे निकल जाओ, वो आपके ऊपर है। टेक्निकली बैठे हुए काम करने के लिए तो पंद्रह सौ रुपये से ऊपर का ही लॉस होगा, प्रॉफिट हुआ तो वो हुआ, लेकिन अगर लॉस होने के चांसेस हुए तो इतना लॉस होता है। तो अब ये ट्रेड आप एग्जीक्यूट करने जा रहे हो जिसमें कि आपको लॉस होने की संभावना है पंद्रह सौ रुपये की, लेकिन इसके अगेंस्ट इक्विटी में जब हम ट्रेड एग्जीक्यूट करवाएंगे तो हो सकता है पंद्रह सौ रुपये में हम पूरे महीने ट्रेड एग्जीक्यूट करवा दें और फिर भी वो पंद्रह सौ रुपये ख़त्म नहीं होगा। अच्छा तो ये है ना, आप दो सौ रुपये के स्टॉप लॉस प्रोटेक्ट करके घर लेकर के जाओ सबसे पहले। अगर दो सौ रुपये के स्टॉप लॉस संभाल ले गए तो दो हज़ार का भी संभाल ले जाओगे। अब डायरेक्ट आप दो हज़ार पर ही जा रहे हो, आपसे दो हज़ार दो सौ रुपये का संभाला नहीं जा रहा, आप दो हज़ार रुपये के स्टॉप लॉस कहाँ से संभाल पाओगे? छोटे छोटे लॉजिक लगाओ। अब जिस मार्केट में हम लोग काम करें वहाँ पर तो सभी लोग यही बोलेंगे कि आप ऑप्शंस करो, आप चार पाँच लाख रुपए लेकर के आओ, ज़्यादा से ज़्यादा लॉट मारो, क्योंकि उसी से सबका फ़ायदा है, ब्रोकर का भी उसी से फ़ायदा है, जो आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करवाएगा उसका भी उसी में फ़ायदा है। तो कोई क्यों ना कहे, लेकिन ये सारी चीज़ें देखने समझने से पहले खुद एक बार एनालिसिस कर लो कि क्या जो काम हम करने जा रहे हैं हम उसके ऊपर कैपेबल हैं वो करने के या नहीं, आपकी पॉकेट कितना स्टॉप लॉस अलाउ कर रही है। ये सारी चीज़ें देखने के बाद में कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करो। और छोटे स्तर से शुरुआत की जाती है हमेशा। ऑप्शंस अगर करने जा रहे हो तो इससे बुरी बात और कोई है ही नहीं। तो ऑप्शन से जितना हो सके दूर रहो, जितना हो सके दूर रहो, सिवाय लॉस के, सिवाय बर्बादी के और कुछ वहाँ पर नहीं रखा है। सारा पैसा वहाँ डूब जाता है। कम खाओ लेकिन उतना लेकर के जाओ मार्केट में जितना आप लेकर के जा सकते हो। दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार बहुत होता है दिन का, उतना निकालो लेकर के जाओ। अगर आप तीन हज़ार रुपये भी अगले दो साल तक डेली मार्केट से लेकर के गए तो ये दो साल में इतनी प्रैक्टिस आपकी मजबूत हो जाएगी कि अब आप तीस हज़ार रुपये भी लेकर के जाने में कैपेबल होगे। लेकिन शुरुआत में सोचोगे नहीं हमें दस हज़ार रुपये लेकर के जाना, तो आप नहीं लेके जा पाओगे। लॉस होगा उसको रिकवर करने जाओगे, वो उसका भी लॉस होगा, फिर और रिकवर करने जाओगे, रिकवर करने के चक्कर में इतने इतने बड़े लॉस होंगे, फिर ई एम आई ही देते रहते आपकी पूरी ज़िंदगी चली जाएगी। तो अभी से उसको सोचो, समझो और थोड़ा सा ईमानदारी के साथ काम करो। अभी हम लोग चलेंगे चार्ट पर और चार्ट पर समझेंगे चल कर के यहाँ पर जो भी हमने लिखा है वीकली, डेली, आवरली और फाइव मिनट टाइम फ्रेम, इन तीनों टाइम फ्रेम्स को समझेंगे, मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस और ये चार टाइम फ्रेम में ड्राइंग्स वगैरह की एक एक चीज़ समझेंगे चार्ट पर चल के। शुरुआत करेंगे वीकली टाइम फ्रेम से। वीकली टाइम फ्रेम पर प्राइस हमारा एक जोन में रुका हुआ था, एक एरिया के अंदर रुका हुआ है। इस लाइन को हम लोग ब्लैक लाइन कर देते हैं, इसको याद रखिएगा। हमें इस वाली कैंडल का ब्रेकआउट आज चाहिए था, हमने ब्लैक लाइन करके उसको मार्क कर दिया है। अब देखो प्राइस हमारा इस एक जोन में रुका हुआ है, यहाँ पर देखो, और हो क्या रहा है प्रीवियस वीक से एक, दो और ये तीन जो लोज है ना, ये अप साइड की तरफ टूटते चले जा रहे हैं और प्राइस हमारा एक जोन में है। वीकली टाइम फ्रेम पर तो ये स्ट्रॉन्ग ही है, क्योंकि यहाँ पर भी देखो lows, lows, lows and lows, ये अप साइड की तरफ लगातार शिफ्ट हो रहे हैं एंड हाइस को ब्रेक करते जा रहे हैं। यहाँ से देखिए ये हाइस को लगातार ब्रेक कर रहे हैं, ठीक है। वीकली टाइम फ्रेम पर प्राइस हमारा एक लेवल के अंदर है, जहाँ से हमें ये पता चल गया कि हमारी ये जो कैंडल है, हमें इस वाली कैंडल का ब्रेकआउट चाहिए प्रॉपर। वीकली टाइम फ्रेम पर प्राइस हमारा एक जोन के अंदर है जो कि स्ट्रॉन्गनेस हमें शो कर रहा है। दूसरा, अब डेली टाइम फ्रेम पर क्या हो रहा है, इस ब्लैक वाली लाइन को याद रखिएगा। अभी हमने वीकली में देखा, अब हम डेली टाइम फ्रेम पर आ गए। अब डेली टाइम फ्रेम पर देखो एक ये बड़ी सी हमारी ब्लैक वाली कैंडल है, यहाँ पर देखिए एक, दो और ये तीन, तीन दिन से प्राइस हमारा एक जोन के अंदर रुका हुआ है। यहाँ पर देखिए एक, दो, ये एक हमारी कैंडल, इसके बाद में एक और दो, ये दोनों कैंडल्स हमारे जोन के अंदर रुकी हुई हैं, एक, दो और ये तीन। यहाँ पर देखो प्राइस ने वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कर दिए, बट प्राइस का ब्रेकआउट नहीं हुआ है, है ना। फर्स्ट वाली जो कैंडल अभी हमने बताई थी, इस वाली कैंडल की जो वॉल्यूम है, आप देखोगे कि इसकी जो वॉल्यूम है वो कम है, और जो बड़ी वाली कैंडल है इसकी वॉल्यूम ज़्यादा है, यानी कि एक मदर कैंडल फॉर्म हो रही है। और उसके पहले भी ये हमारी एक बड़ी सी कैंडल है, इसके भी बाहर प्राइस नहीं निकला। चलो आप इसको छोड़ दो, हटाओ। अब हम क्या देख रहे हैं कि प्राइस एक मदर कैंडल फॉर्म कर रहा है, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हैं। अब अगर प्राइस हमारा इस वाली रेंज को ऊपर की तरफ तोड़ देता है तो क्या इस ब्लैक वाली लाइन को ब्रेक करने के चांसेस और बढ़ जाते हैं? क्लियर है ना? मतलब वीकली पर हमें चाहिए ब्रेकआउट, और वीकली पर ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि लोज अपसाइड की तरफ शिफ्ट होते जा रहे हैं और हाइज भी ब्रेक हो रहे हैं लगातार। अभी डेली टाइम फ्रेम पर प्राइस ने एक हमारा रेंज बनाया, एक एरिया बनाया, जिसको कि आज इसने ब्रेक कर दिया मॉर्निंग में, और अब बारी थी वीकली टाइम फ्रेम के लेवल को ब्रेक करने की। अब सेम चीज़ को देखेंगे हम लोग जा करके आवरली टाइम फ्रेम पर। आवरली टाइम फ्रेम पर याद है अभी जो हमने ड्राइंग बनाई थी, हमें चाहिए एक प्रॉपर रेजिस्टेंस। अब ये देखो आवरली टाइम फ्रेम है, आवरली टाइम फ्रेम पर हम एक जोन ड्रॉ कर देते हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। प्राइस जब जब उस एक एरिया पर गया है इसने डाउन मूव दिखाया है। यहाँ देखो नीचे गिर गया, फिर से ऊपर गया, फिर नीचे गिर गया, अगेन ऊपर की तरफ गया, फिर नीचे गिर गया, यहाँ पर देखिए है ना, फिर सब साइड की तरफ कोशिश की, फिर नीचे गिर गया। अब आज ये वापस से उसी एरिया को टेस्ट करने के लिए आया है ना, यहाँ पर। अब अगर इसे ऊपर जाना है तो फिर प्राइस ऊपर चला जाए, और अगर ऊपर नहीं जाना तो जैसे ही प्राइस पिछले कई बार से डाउन साइड की तरफ गिरा है, ये आज भी वहीं से गिर जाए। बट आज इसने देखो क्या किया, ये वहाँ से नीचे नहीं गिरा, इसने क्लोजिंग हमें दे दी ऊपर की तरफ, जहाँ पर प्राइस पिछले तीन चार हफ्ते से ऊपर की तरफ नहीं जा रहा था, आज इसने ऊपर की तरफ क्लोजिंग दे दी।
आप देख पा रहे हैं ना कैसे टाइम फ्रेम्स आपस में मर्ज होकर के चलते हैं, कैसे इनकी पूरी चेन चलती है। अगर हम इसे सही से देखें तो समझ में आ जाएगा। प्राइस एक्शंस अगर स्ट्रॉन्ग करें ना तो इक्विटीज़ के थ्रू स्ट्रॉन्ग करो, और यहीं से होंगे भी। ऑप्शंस में क्या घूम फिर करके वही चार या पांच चार्ट्स हैं। अब तो डेली की एक्सपायरी हो गई तो रोज़ ही लगता है कि नहीं हर दिन ऑप्शंस में लोग ज़्यादा ही बढ़ते चले जा रहे हैं, तो वैसे नुकसान करने वाले ट्रेडर्स की भी संख्या बढ़ती ही चली जा रही है। प्राइस एक्शंस अगर स्ट्रॉन्ग करने तो वॉल्यूम के थ्रू अपने प्राइस एक्शन स्ट्रॉन्ग करो स्टॉक्स के अंदर, इससे बेहतर और कोई फील्ड है ही नहीं। इतनी चीज़ें मैं समझ में आ गई। वीकली पर स्ट्रॉन्ग है, ये हमें डेली पर स्ट्रॉन्गनेस की निशानी दे रहा है, और आवरली टाइम फ्रेम पर इसने हमें मॉर्निंग में ब्रेकआउट्स दिखा दिए। क्लियर। अब हम चलेंगे अपने फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। अच्छा, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर जाने से पहले आप डेली टाइम फ्रेम पर आओ और यहाँ पर अपनी जो मास्टर कैंडल है कौन सी है, बड़ी सी कैंडल, जो ब्लैक वाली कैंडल आप देख रहे हो, ये हमारी मास्टर कैंडल है और यही हमारा वीकली टाइम फ्रेम है ना। हमें इसके ऊपर कोई भी, कोई भी इन द सेंस कि बस हमें एक रेजिस्टेंस चाहिए टूटता हुआ। अगर इसके ऊपर कोई रेजिस्टेंस हमें टूटता हुआ मिल गया, जैसे कि इस तरह का कोई एक स्विंग बना और वो स्विंग टूट गया, या फिर कोई भी एक हमें मदर कैंडल दिख गई, प्राइस एक रेंज के अंदर है, यहाँ से जैसे ये बाहर की तरफ निकलेगा, हमें सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ हमें एक कंफर्मेशन चाहिए लोअर टाइम फ्रेम पर, हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर। अब ज़रूरी नहीं है आप कोई भी स्टॉक ओपन करो और उसके अंदर जब एनालिसिस करने बैठो तो इस तरह के प्राइस एक्शंस आपको दिख जाएं, ये ढूंढने पड़ते हैं। स्टॉक्स को वॉच लिस्ट में ऐड करते रहना होता है, हम डेली बेसिस पर उन्हें देखते हैं, एक सही समय आने पर, सही मौके पर हम उसे ट्रेड करते हैं, इसके ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करते हैं, स्टॉक सिलेक्शन होता है, एंट्रीज के कंफर्मेशंस होते हैं। प्रॉपर हम लोग ये देखते हैं कि कहाँ पर स्टॉप लॉसेस अभी रखे हुए हैं, कहाँ पर स्टॉप लॉसेस मिलने के चांसेस हमें ज़्यादा रहते हैं। अब यहीं से देखिए एक बात हमें याद आई कि अगर स्टॉप लॉसेस हमें देखने हैं तो कोई भी एक एरिया आप ड्रॉ कर लो, जैसे कि यहाँ, यहाँ से अगेन एंड अगेन सेलिंग हो रही है, जब जब प्राइस यहाँ पर जा रहा है ना, एक नीचे की तरफ गिर रहा है, फिर आ रहा है, फिर नीचे की तरफ गिर रहा है। अब आप समझो स्टॉप लॉसेस कहाँ पर हो सकते हैं, ये स्विंग पर आपके स्टॉप लॉसेस रखे होंगे, क्योंकि यहाँ से जो भी सेल कर रहा होगा उसने स्टॉप लॉस तो इस एक जगह पर लगा करके रखे होंगे ना। फिर से प्राइस आ रहा है यहाँ सेल हो रहा है, मतलब कि स्टॉप लॉसेस इसी जगह पर होंगे। फिर से प्राइस ऊपर जा रहा है, यहाँ पर देखिए ये इस जगह पर यहाँ से, और ये स्टॉप लॉसेस क्या हो सकते हैं, कोई हमारा ओ आई डाटा हो सकता है, हमारा कोई राउंड नंबर हो सकता है, या हायर टाइम फ्रेम का कोई एक रेजिस्टेंस हो सकता है। टाइम फ्रेम्स का बड़ा गेम होता है। अब जैसे ही प्राइस हमारा ऊपर की तरफ टूटा, स्टॉप लॉस गए तो मूव आते हैं। जब जब स्टॉप लॉसेस हिट होंगे तब तब आपको बड़ा मूव देखने को मिलेगा। अब आ जाइए सीधे फाइव मिनट टाइम फ्रेम पर। ये रेड वाली लाइन, अब यहाँ पर देखिए ये जो रेड वाली लाइन है यही अपनी आवरली और डेली टाइम फ्रेम की लाइन है। प्राइस हमारा इसके ऊपर ट्रेड कर रहा है। हमने क्या कहा कि हमें एक स्विंग के ब्रेकआउट चाहिए और वो यहाँ पर देखिए हो रहा है इस ग्रीन वाली कैंडल पर। ये जो हमारी दस बजे की कैंडल है, हमने इसका हाई मार्क कर लिया और जैसे ही प्राइस ने ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिखाया, यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ, हमने जस्ट स्विंग के नीचे अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। Four zero seventy five point two zero पर अपना पूरा ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ, स्विंग के नीचे हमने स्टॉप लॉस लगा दिया है। और ये ब्लैक वाली लाइन हमारा मेन, जिस कैंडल की इस ब्लैक वाली लाइन का ही ब्रेकआउट हमें चाहिए था। देखो ब्रेकआउट हो जाने के बाद में कितना बड़ा मूव हुआ।
और मेन टारगेट जो अपना है वो four one seventy eight point five zero का, हम यहाँ तक वेट करेंगे। अभी जितना भी समय लगा ना हमें आपको एक ट्रेड समझाने में या इसके पीछे का पूरा प्रोसेस समझाने में, एक्चुअली जब आप हम ट्रेड एग्जीक्यूट करने जाते हैं तो इतना ज़्यादा समय नहीं लगता, या धीरे धीरे करके जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो इतना ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बहुत जल्दी ये काम हो जाते हैं। लेकिन जब तक समझ में नहीं आता, जब तक आप फंसे रहोगे इधर उधर में कि नहीं ये हम कॉल बाई कर लें, हम पुट बाई कर लें, तो फलाने इंडिकेटर लगा करके काम कर लें, तो यहाँ पर आप इसको समझ ही नहीं पाओगे। आज नहीं तो कल आपको आना यही पड़ेगा, प्राइस एक्शन पर ही शिफ्ट होना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी इंडिकेटर काम नहीं करता। तो धीरे धीरे करके इसकी प्रैक्टिस करो, बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। वॉल्यूम के साथ में प्राइस के एनालिसिस करो, बहुत आसान है। अब यहाँ पर देखो कि जैसे ये जो कैंडल है हमारी दस बजे की कैंडल, इसमें देखो प्राइस ने वॉल्यूम के साथ ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिखाने की कोशिश की। अब ये जो दस बजे वाली अपनी कैंडल है, इसने देखो एक रेजिस्टेंस बनाया, देखो वॉल्यूम्स आई लेकिन प्राइस बाहर नहीं निकला। फिर से देखो वॉल्यूम्स कम हो गए, अगेन देखो यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, एंड यहाँ पर देखो हाई वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट। वॉल्यूम का कितना बड़ा गेम हो रहा है। हाई वॉल्यूम के साथ में प्राइस ने ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिखाने की कोशिश की, नहीं कर पाई, प्राइस हमारा सीधे नीचे की तरफ आ गया। फिर देखो वॉल्यूम्स हमारी गिर रही हैं, अगेन देखो वॉल्यूम के ब्रेकआउट हुए, मतलब कि दस बजे वाली कैंडल के अंदर कितना प्रेशर क्रिएट हो रहा हो। और फिर से देखो हाई वॉल्यूम के साथ में प्राइस ने हमारे रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया। आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो, देखो प्राइस हमारा रिट्रेस होने के लिए आ रहा है तो कितनी कम वॉल्यूम्स के साथ में आ रहा है। और फिर से देखो ये बड़े बड़े वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, प्राइस फिर सीधे इसने अपसाइड का ही मूव दिखा दिया। इस तरह से प्रैक्टिस करो, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी जो हो सकता है अभी तक क्लियर ना हो, या हो सकता है जिन चीज़ों के ऊपर अभी तक आपने सोचा ना हो, एक एक करके वो सब क्लियर हो जाते हैं, वो समझ में आते हैं। तो I hope कि पूरी चीज़ आपको समझ में आई होगी। एंड वीडियो भी काफ़ी बड़ा हो चुका है। so, कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करो ना, इस तरह की प्राइस एनालिसिस के साथ में आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो। अभी का प्रॉफिट लगभग तो सेम ही चल रहा होगा, मूव्स तो बचे हुए हैं और अभी भी हम वेट करें, ये निकलेंगे नहीं। ये बारह बजकर पाँच मिनट की जो कैंडल है ना, इसका ब्रेकआउट होगा, अभी देखिएगा इसका ब्रेकआउट देखें। फिलहाल इस वक्त का जो प्रॉफिट है बहुत ज़्यादा तो इंक्रीज़ नहीं हुआ होगा, क्योंकि प्राइस तो वहीं पर ट्रेवल कर रहा है। सो पोजीशन बुक ओपन करते हैं, ग्यारह हज़ार तीन सौ के आसपास का चल रहा है। एंड एक चीज़ और, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। एंड डेली बेसिस पर हम जितने भी अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट करते हैं, करते भी हैं, और जब नहीं भी करते हैं तो उसके पीछे का क्या रीज़न रहा, एक एक करके सारी चीज़ें हम अपडेट करते रहते हैं वहाँ पर। सो आप यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो, जो भी लेटेस्ट कंटेंट होगा वो वहाँ पर आपको मिलता रहेगा। लाइक प्राइस एक्शन से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स रहते हैं, कोशिश रहती है कि सिंपल वे में प्राइस एक्शंस को अच्छे से अच्छी तरह से आप लोगों के साथ उसको एक्सप्लेन किया जाए, शेयर किया जाए, ताकि ट्रेडिंग्स और बेहतर हो और एक गैम्बलर माइंडसेट को छोड़ करके प्रोफेशनल वे में काम करना स्टार्ट करो। So thanks, good bye and I hope कि वीडियो बहुत ज़्यादा आपको हेल्प करेगा आने वाले ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करने में और उसको ईजी बनाने में।